तो इस बार हम अपने नए वीडियो में लेकर आए हैं कुछ नया, और ये नया क्या है? ये है Tally Prime. Tally जो कि अभी तक हम लोग इसका latest version Tally ERP nine use कर रहे थे, उसने रिसेंटली एक अनाउंसमेंट की है Tally के नए वर्जन की, that is Tally Prime. ठीक है, Tally Prime सितंबर में इसकी बात हुई लॉन्चिंग की, हालांकि अभी तक लॉन्च हुआ नहीं है प्रॉपरली, लेकिन डीलर्स को ये दे दिया गया है ताकि वो इसके बारे में सीखें और अपने कस्टमर्स को बताएं। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम आपको वो मेजर चेंजेस बताएंगे जो Tally Prime में रखे गए हैं और Tally ERP 9 में वो चीज़ें जैसी थी और Tally. फिलहाल आज के वीडियो में हम आपको उन चीज़ों के बारे में बताएंगे जो Tally ERP 9 और Tally Prime में अंतर है, कुछ नई चीज़ें जोड़ी गई है, वो सभी हम आगे देखेंगे। सो जल्दी से फटाफट चालू करते हैं Tally Prime. Tally Prime को चालू करते ही आपके पास अब स्टार्टअप विंडो नहीं आएगी। साथ में आप देख सकते हैं Tally ने अपना लोगो पूरी तरह से चेंज कर दिया है जो Tally की पहचान थी। साथ में power_of_simplicity जो Tally का स्लोगन था उसे भी यहां से हटा दिया गया है। यहां पर पुरानी स्क्रीन जो स्टार्टअप स्क्रीन थी उसकी जगह लाइसेंस करके विंडो आने लगी है, जब तक कि आप लाइसेंस एक्टिवेट नहीं करते हैं। इसके अलावा एक्टिवेट लाइसेंस, रीएक्टिवेट लाइसेंस, ये सारी चीज़ें सेव रखी गई है। सो फटाक से हम आ जाते हैं कंटिन्यू एजुकेशनल मोड में। अगर आप इस विंडो की भी बात करें, कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं, लाइक पहले आप क्रॉस से बंद नहीं कर सकते थे जो कि अब कर सकते हैं। तो अगर हम कंटिन्यू एजुकेशन मोड में आते हैं तो पहले हमारे पास कंपनी इन्फो स्क्रीन आती थी। कैसे स्क्रीन आती थी, लाइक एक अभी हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। तो कुछ इस तरह से हमारे पास स्क्रीन आती थी, लेकिन अभी Tally Prime में ये स्क्रीन नहीं आके Tally यहाँ पर आ जाती है। अगर आप यहाँ पर सही तरीके से देखें तो लगभग ये कुछ ऑप्शंस आपके पास आ जाते हैं। यहाँ से आप डायरेक्टली कंपनी क्रिएट कर सकते हैं। ये रिमोट कंपनी जो कि पहले हम login as remote user के नाम से यूज करते थे वो रखा गया है। इसके अलावा स्पेसिफाई कंपनी पाथ, आप देख सकते हैं कि डिफॉल्ट पाथ यहाँ पर दिखा रहा है। अगर आपको कोई पाथ राइट करना है, लिखना है मैनुअली टाइप करके, तो आप स्पेसिफाई पाथ में जा सकते हैं। अदरवाइज अपने सिस्टम से जाने के लिए, लाइक हम ड्राइव में जाते हैं तो ये हमसे पूछेगा ड्राइव, डेस्कटॉप एंड ऑल, जहाँ भी आपका डाटा रखा होगा ये सिर्फ उसी को दिखाएगा। इस तरह से आप एंटर करके भी जा सकते हैं या जो डिफ़ॉल्ट पाथ है उसमें भी जा सकते हैं। इसमें भी आप जाके एंटर करके अप, अप में जा सकते हैं, बैक जा सकते हैं। सो यहाँ पर जो भी कंपनी आपकी है आप उसको एंटर करके खोल सकते हैं। फिलहाल हम क्रिएट कंपनी को देखते हैं जो चेंजेज आए हैं।
ये जो ऑप्शंस आप देख रहे हैं नए Tally में, Tally Prime में बाय डिफ़ॉल्ट इतने ऑप्शंस नहीं रहते हैं। यहाँ पर कॉन्फ़िगर का एक ऑप्शन है, फिलहाल हम समझ लेते हैं क्या-क्या चीज़ें रहती है। मोटा मोटी सिर्फ इतनी चीज़ें ही रहती है। पहले जो है आपके पास Tally वॉल्ट का ऑप्शन यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट रहता था, जिसको हटाया नहीं जा सकता था, हालांकि कंपलसरी नहीं था यूज करना। साथ ही कुछ और भी चीज़ें थी जो यहाँ से हटाई नहीं जा सकती थी, लेकिन अब ये हटाना पॉसिबल है। आपको जो चीज़ चाहिए वो रखिए, जो नहीं चाहिए वो हटा दीजिए। सो मान लीजिए हम dummy Tally Brains company create कर लेते हैं हम, और जैसे ही आप इनको आपको यूज़ करना है कीजिए, नहीं करना मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कंट्रोल ए करेंगे तो कंपनी एक्सेप्ट होने के बाद देखिए ये F11 का ऑप्शन आपके पास डायरेक्ट आता है बाय डिफ़ॉल्ट। इसमें भी ये सिर्फ इतना ही आपके पास आने वाला था। और ऑप्शन चाहिए बैक स्पेस करके यस, ये भी नो रहता है, इसको भी यस करके आप ले सकते हैं। कुल मिला के चीज़ों को ईज कर दिया गया। जब भी कोई कंपनी बनाएंगे बाय डिफ़ॉल्ट उसमें जीएसटी अब एक्टिवेट रहने लगा है। अगर आपको जीएसटी नहीं यूज़ करना है तो आपको नो करना पड़ेगा, जो कि जनरली क्या था पहले हम F11 F3 में जाकर एक्टिवेट करते थे। इसी तरह बिल वाइज डिटेल्स भी हम यहाँ से नो कर सकते हैं। Then अगर आपको और कोई चेंजेस करने हैं नहीं करना, आप देख के कंट्रोल ए दबाइए, अगेन आपकी कंपनी एक्सेप्ट हो गई और नाउ हम गेटवे ऑफ Tally पर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे चेंजेस कर दिए गए हैं, ये पूरी तरह से बदल दिया गया है। आपको अगर पिछली स्क्रीन याद होगी तो हमारे पास यहाँ पर अकाउंट्स इन्फो, इन्वेंट्री इन्फो जैसे ऑप्शंस आते थे। अच्छा, शुरुआत में जब मैंने देखा था इसे, जो पहली बार मुझे Tally Prime मिला था और जिन्होंने मुझे समझाया था, तो मुझे भी ऐसा लगा कि यार बहुत लेंदी है ये, मतलब क्यों ऐसा कर दिया गया। मगर यकीन मानिए कि अगले दो से तीन घंटे इस पर बिताने पर मुझे समझ में आ गया कि yes, Tally has done a tremendous job और ये सच में Tally ERP 9 के बाद मील का पत्थर साबित होने वाला है। कैसे? पहले अलग-अलग ऑप्शंस को एक्टिवेट करना पड़ता था, यहाँ जाइए वहाँ जाइए, आपको ट्रेनर की जरूरत पड़ती थी, आपको उन लोगों की जरूरत पड़ती थी जिसको Tally के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज होनी चाहिए। लेकिन अब ऐसा नहीं है, आपको बस नब्ज पकड़ने की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल हम क्रिएट में आते हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको ऑलरेडी दी गई है। लाइक आप देख सकते हैं कैटेगरी और गोडाउन भी ऑलरेडी दे दिया गया है, जिसको यूज़ करना है लेजर में गए, हमें इसे क्रिएट करना है, हम कर सकते हैं। बाकी F12 में ऑप्शंस दिए गए हैं जिनको यूज करना है कीजिए, इनमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं। जो मेजर चेंजेस मुझे पसंद आया वो ये है कि यहाँ पर बाकी मास्टर्स लाइक हम लोग कॉस्ट सेंटर यूज करते हैं, बजटिंग यूज करते हैं, पेरोल यूज करते हैं, जिनको हमको एक्टिवेट करने के लिए अलग-अलग जगह पे जाना पड़ता है। कोई एफ इलेवन एफ वन में है, कोई एफ टू में है, कोई एफ थ्री में है। उसकी जगह सिंपल सो मोर में जाएंगे, कुछ यहाँ पर आपके बढ़ गए और नहीं आए तो कोई दिक्कत नहीं, सो इनएक्टिव।
कंप्लीट लिस्ट आपके पास आ गई है। जो भी चाहिए आपको पेरोल में काम करना है, ओके एंटर। ये पूछेगा एक्टिवेट कर दूं, यस, हो गया एक्टिवेट। अब अगर आप बाहर आके फिर से इसमें जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि पेरोल मास्टर्स एक्टिवेटेड है। सो ये बहुत ईजी है, पहले के जितना आपको याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ईजी कर दिया गया है। जो चीज़ें यूज नहीं होती थी, लाइक मल्टी क्रिएट यूज नहीं होता था, Tally ने उसको हटाया नहीं है, लेकिन ऐसी जगह पर रख दिया है जो आपको यूज है तो यूज करो, नहीं है तो मत करो। अल्टर में आते हैं, अल्टर भी सेम, आप यहाँ जाइए, सोमोर में चले जाइए, एक्टिव में चले जाइए, सारी लिस्ट आ जाएगी। जिसको अल्टर करना है डायरेक्ट जाइए। मैंने जैसा ही बताया, इन चीज़ों में कोई खास अंतर नहीं किया गया है, ठीक है। हम आगे कंप्लीट वीडियोस बनाएंगे चैप्टर टू चैप्टर, उसमें आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे। फिलहाल ये एक शॉर्ट वीडियो मैं बनाना चाहता हूँ ताकि आपको Tally Prime के बारे में समझ आ जाए। बाहर आते हैं चार्ट ऑफ अकाउंट्स, ये एक तरह से ये क्रिएट अल्टर एंड डिस्प्ले की तरह काम करता है। चार्ट अकाउंट्स में आएंगे, यहाँ आप जैसे लेजर में आते हैं तो आप देख सकते हैं जो पिछले Tally ERP 9 में डिस्प्ले में जाने पर लिस्ट ऑफ अकाउंट्स आता था। डिस्प्ले कौन सा? रिपोर्ट्स के डिस्प्ले में लिस्ट ऑफ अकाउंट्स आता था, वो यहाँ पर आ गया है। साथ में आप यहाँ पर व्यू चेंज करके इस तरह भी देख सकते हैं। मैंने कहा था मल्टी मास्टर्स को हटाया नहीं गया है बल्कि यहाँ लाया गया है। That means अगर आपको मल्टी ग्रुप क्रिएट करना है, chart of accounts, group, multi masters create. थोड़ा लेंदी है लेकिन ये बहुत कम यूज होता है, Tally ये बात जानती है इसलिए Tally ने इसको अंदर रख दिया है। बाहर में सिर्फ वो चीज़ें रहेंगी जो सच में ज़्यादा यूज होती हैं। वाउचर एंट्री की बात करें तो पहले एक्टिवेट डीएक्टिवेट करके हम वाउचर को चार भागों में बांट सकते थे, accounting voucher, inventory voucher, payroll voucher, order voucher. Tally ने अब सब हटा दिया, सीधा सीधा वाउचर्स आके जो सबसे इंपॉर्टेंट वाउचर्स ये सामने में है, बाकी वाउचर्स अंदर में है। कुछ शॉर्टकट्स बदल दिए गए, like debit note credit note के शॉर्टकट बदल दिए गए। इसके अलावा बाकी वाउचर्स भी जो है आप यहाँ से यूज़ तो कर ही सकते हैं, और नहीं है तो सो इनएक्टिव में जाइए और आपको इसमें से जिसको भी यूज़ करना है उस पर एंटर करके उसको एक्टिवेट कर लीजिए। यूज़ करने का तरीका, बाकी चीज़ें लगभग सेम है, बहुत ज़्यादा नए ऑप्शंस नहीं जोड़े गए हैं जो आपके वर्क को चेंज कर दे। एक और चेंज क्या आया है, पहले कॉन्ट्रा बेस्ड वाउचर यानी कॉन्ट्रा पेमेंट रिसिप्ट में दो मोड होते थे, सिंगल मोड और डबल मोड, अभी भी है। और sales voucher, purchase voucher, credit note, debit note में दो मोड होते थे, कौन कौन से? Voucher mode and inventory mode. तो इन सब में चेंजेस करने के तरीके अलग अलग थे। इनमें F12 में होता था, इनमें कंट्रोल we, Tally ने बंद कर दिया, बोला इतना कंफ्यूजन नहीं करना, करो सीधा वाउचर कोई भी हो, चेंज मोड में जाइए, क्या चाहिए? डबल चाहिए, ओके। परचेज में चलते हैं, चेंज मोड में जाइए, क्या चाहिए? आइटम इनवाइस चाहिए, अकाउंटिंग इनवाइस चाहिए या वाउचर चाहिए? क्योंकि इनवाइस को हम दो भागों में बांटते थे, आइटम इनवाइस, अकाउंटिंग इनवाइस। बस ये जो सिंप्लिसिटी है ना Tally ने, भले लोगो उसके नाम हटा दिया है power of simplicity, लेकिन मुझे लगता है ये होना चाहिए power of jyada simplicity मेरी तरफ से। आप भी यूज़ करें, अगर आप जैसे सॉफ्टवेयर लॉन्च होगा आप भी डाउनलोड करें, यूज़ करें और अपने एक्सपीरियंस को और इस वीडियो के एक्सपीरियंस को हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हम उसका रिप्लाई करेंगे, जो भी अच्छा लगेगा उनके लिए ज़रूर एक गिफ्ट रहेगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक लंबी चौड़ी यहाँ पर एक लिस्ट हुआ करती थी, date and all, set company, select company, company, company info, बहुत सारी चीज़ Tally ने सब हटा दिया है। सीधा डेट में जाएंगे तो दोनों ऑप्शन है, कंपनी में जाएंगे तो तीन ऑप्शन है। यहाँ भी आपको शॉर्टकट बदल दिया गया है, alt F one is now control F three. क्यों? कंपनी से रिलेटेड तीनों ऑप्शन को एफ थ्री पे ला दिया गया है। हाँ, समय लगेगा, आप अगर पहले से ERP nine या, अ, सेवन पॉइंट टू यूज कर रहे हैं तो थोड़ा समय लगेगा, लेकिन मैंने कहा भरोसा मानिए, I have experienced it within three days और मैं ये कह सकता हूँ कि now this is actually the Tally, this is actually Tally. इसी तरह से आप देख सकते हैं एफ इलेवन गायब है, उसको यहाँ डाल दिया गया है। सपोर्ट सेंटर, कंट्रोल सेंटर को हटा के उसके ऑप्शंस यहाँ डाल दिए गए हैं। एक्सपोर्ट, अ, बैकअप रिस्टोर यहाँ डाल दिया गया है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट यहाँ डाल दिया गया है। और इंपोर्ट एक्सपोर्ट को यूज़ करना इतना सिंपल बनाया गया है, जो हम फर्दर वीडियोस में देखेंगे, लाइक ईमेल को यूज़ करना इतना सिंपल बनाया गया है, प्रिंट को इतना वास्ट कर दिया गया है, जो हम आगे कंप्लीट वीडियोस में देखेंगे, जो बहुत मज़ेदार काम हुआ है। इसके अलावा रिपोर्ट्स में लगभग चीज़ें बराबर है। जो बहुत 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 यूजफुल चीज़ आई है वो है ये गो टू। क्यों? पहले आपको रिपोर्ट में जाना, लाइक आपको मूवमेंट एनालिसिस देखना था, तो हो सकता है आपको पता भी ना होगा कि मूवमेंट एनालिसिस में जाएंगे कहाँ से। अभी आपको किसी ने बोला, आपके बॉस ने, एक काम करो लेजर का मूवमेंट एनालिसिस निकालो। ओके बॉस, आ गया सर मूवमेंट एनालिसिस। हाँ, किस लेजर का चाहिए sir? Yes, that is simplicity. ठीक है, पार्टी का लेजर चाहिए, हाँ लेजर, ओके लेजर किस पार्टी का चाहिए सर? ओके, हाँ नीचे से काम करता है जैसे पहले करता था, डिस्प्ले अकाउंट बुक्स लेजर आएगा। लेकिन बेस्ट थिंग is यहाँ से सारी की सारी रिपोर्ट आएंगी। और if you want see how many reports, तो मैं आपको दिखाता हूँ। सो मोर, सो इनएक्टिव, ठीक है, एक्सपेंड ऑल। अब यहाँ देखिए 365 और है, अप्रॉक्स, अप्रॉक्स 450 रिपोर्ट्स इसमें है। मीन्स सारी की सारी रिपोर्ट्स, इवन जो रिपोर्ट्स यहाँ नहीं है वो भी रिपोर्ट्स वहाँ पे हैं। यहाँ पर अगर आप जाते हैं डिस्प्ले में, आप देखते हैं अकाउंट बुक्स में, तो पहले आपके पास कॉन्ट्रा पेमेंट रिसिप्ट के रजिस्टर्स नहीं थे, जो कि अब आपके पास हैं।
तो कुल मिला के उन चीज़ों को Tally ने इसमें डाला है जिनको हम, जिनकी कमियां हम महसूस करते थे, लाइक रिपोर्ट देखने में दिक्कत, वो समझा Tally ने। लोगो जब हम अटैच करते थे या फिर हम एक्सपोर्ट रिपोर्ट करते थे तो पाथ और फॉर्मेट डालना बहुत प्रॉब्लमेटिक वर्क था, वो ठीक कर दिया गया है। साथ में जो है एंट्री करते समय अलग अलग मोड्स याद करने पड़ते थे, वो ठीक कर दिया गया है। साथ में बहुत सारे ऑप्शंस, बार बार अकाउंट्स इन्फो में जाना है कि इन्वेंट्री इन्फो में, ये प्रैक्टिकली मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत दिक्कत होती थी। जैसे मैंने किसी स्टूडेंट को बोला या किसी बिजनेसमैन को बोला कि ठीक है आप एक काम कीजिए, उसमें जो है आप एक, एक स्टॉक आइटम क्रिएट कर लीजिए। सर कैसे जाएंगे स्टॉक आइटम में, थोड़ा बता दीजिए ना। एक काम कीजिए आप गोडाउन जो है ना आप चालू कर दीजिए यूज़ करना। सर कैसे होगा थोड़ा बता दीजिए ना। अब अगर मैं किसी को बोलता हूँ कि आप गोडाउन क्रिएट कर लीजिए, हाँ सर क्रिएट करके दिख रहा है, हाँ ठीक है जाइए गोडाउन में कर लीजिए, ठीक है सर हो गया चालू, सो इजी। तो जब आप इसको एक्सपीरियंस करेंगे you will also say Tally ने अब जो बनाया ये है power_of_jyada_simplicity, ठीक है। इसी तरह से आपको कैलकुलेटर नहीं दिख रहा, लेकिन कंट्रोल एन दबाने से वो काम करेगा। हाँ, लेकिन एक चीज़ है, जब तक आप उसे हटाएंगे नहीं ये हटेगा नहीं, हटाना पड़ेगा। थोड़ी सी दिक्कतें भी हैं, जैसा मैंने आपको कैलकुलेटर के बारे में बताया। दूसरा डेबुक में अगर आते हैं तो पहले हमारे पास नीचे में सारे ऑप्शंस होते थे, like delete, cancel, remove, restore, select, select all. तो अब ऐसा है कि जिन लोगों को इसके बारे में नॉलेज है वो कर सकते हैं, because ये काम कर रहे हैं। अभी भी सारे ऑप्शंस काम कर रहे हैं, बस रिमूव में अल्ट are की जगह कंट्रोल are कर दिया गया, ऑप्शंस लगभग सब है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जिनको पता है वही यूज कर सकेंगे। तो थोड़ी सी जो, अ, कमियां हैं, I think Tally इसको आगे सुधारेगी, लेकिन बहुत सारी अच्छाइयाँ भी हैं जैसे मैंने आपको बताया। तो अच्छाइयों पर ध्यान दें और जैसे ही Tally अपना नया वर्जन पूरी तरह से लॉन्च करती है, Tally solutions dot com पर जाके Tally या गूगल पे उसको सर्च करके उसको जरूर डाउनलोड करें। हम आपको, हम भी नोटिफाई अपनी तरफ से करेंगे जब ये लॉन्च हो जाता है। And be ready to, and be ready to get something new. So तब तक के लिए सबको धन्यवाद। बहुत जल्दी हम लौटेंगे Tally Prime के कंप्लीट चैप्टर वाइज वीडियो के साथ। तब तक Tally Brains की तरफ से आप सभी को धन्यवाद। एंड, एंड जैसा कि अभी आप सभी जानते हैं, जो जरूरी है, दो गज दूरी, मास्क जरूरी। Thank you.